Hello everyone and welcome to SkillBuzz. दोस्तों, आपके इंटरव्यू के स्टार्टिंग से लेके आपके कॉर्पोरेट के टॉप मोस्ट पोजीशन के जर्नी तक अगर कोई एक ऐसा स्किल है जो आपको हमेशा अपने पास रखना है तो स्किल का नाम है the skill of business communication. क्योंकि ये बिजनेस कम्युनिकेशन हर एक स्टेप में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आप कोई भी जॉब कर रहे हो, किसी भी प्रोफाइल में हो, इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा रहता है। अब एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यार मैं तो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूं, मुझे तो कोडिंग करना है, why do I need good business communication skills? मैं इस वीडियो में इसी चीज के बारे में डिस्कस करूंगा दोस्तों कि क्यों एग्जैक्टली बिजनेस कम्युनिकेशन स्किल इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Doesn't matter whatever position you are holding, कितने तरह के टाइप्स होते हैं बिजनेस कम्युनिकेशन के और किस तरीके से राइट फ्रॉम स्क्रैच आप इस स्किल को मास्टर कर सकते हैं। Does not matter how weak you are right now, किस तरीके से इसको कंप्लीटली मास्टर कर सकते हैं, right from story telling, verbal, non verbal communication, सारी चीज किस तरीके से आप कर सकते हैं, इन सारी चीजों के बारे में मैं इस वीडियो के थ्रू बताऊंगा। So my name is Sabyasachi and with no further ado let's begin. तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कम्युनिकेशन क्यों इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, जैसे मैंने एक एग्जांपल अभी दिया कि let's say you are a software engineer और आपको ये हमेशा लगता है कि यार सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के लिए कोडिंग का इंपॉर्टेंस है, कम्युनिकेशन करके क्या होगा, मैं तो बैठ के कोडिंग करूंगा। But let me give you a scenario. Let's say आपके कंपनी में एक सर्टेन प्रॉब्लम को लेके एक प्रोजेक्ट चल रही है और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपने एक सॉफ्टवेयर बनाने का या फिर सॉफ्टवेयर डेवलप करने का एक आइडिया अपने दिमाग में लाया और आपको मैनेजर ने कॉल किया है और टीम को कॉन्फ्रेंस में लिया है और उन्होंने आपको बताया कि यार अब समझाओ आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग का क्या तरीका है और क्या ऐसा प्रोग्रामिंग आप किए हो जिसके थ्रू इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। अब ऐसे सिचुएशन पे आपने एक प्रोग्रामिंग तो किया है, लेकिन आपकी टीम को समझाने के लिए आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में तो नहीं समझाओगे, because everybody does not understand software. और अगर किसी को आप समझा नहीं पाओगे तो टीम को कोलैबोरेटिवली आप उस प्रोजेक्ट में काम भी नहीं करा पाओगे। तो आपका जो भी थॉट प्रोसेस है उसको आपको अच्छी तरीके से कम्युनिकेट करना है सिंपल लैंग्वेज में, ताकि दुनिया का कोई भी इंसान आपकी बातों को समझ सके और आपके साथ हाथ मिला के उस प्रोजेक्ट में आपके साथ काम कर सके। Let's me give you another scenario, ठीक है। लेट्स से आप एक सर्टेन बिजनेस प्लान पिच कर रहे हो, आप एक कंसल्टेंसी कंपनी में काम कर रहे हो और एक सर्टेन आइडिया आप पिच कर रहे हो अपने क्लाइंट को। अब आपका क्लाइंट बस आपके पास नहीं, बहुत सारे कंसल्टेंसी फर्म्स के पास जा सकती है। मैं आपको गारंटी देता हूं आपका क्लाइंट हमेशा उस इंसान के पास जाएगा जो प्रॉब्लम को अच्छी तरीके से सॉल्व करने का तरीका समझा पाया है। अब हो सकता है आपका आइडिया बहुत अच्छा हो, लेकिन जब तक आप समझा नहीं सकते तब तक क्लाइंट आपके पास नहीं जाएगी। और ऐसे कम्युनिकेशन के गैप्स की वजह से बहुत कंपनीज का dollars, millions and millions of dollars के लॉसेस होते हैं। इसीलिए कंपनी कभी कैंडिडेट को अफोर्ड नहीं करती है जिसके पास अच्छा कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है। Does not matter how much skilled you are in the work you do. शायद आप, आपको समझ में आ गया होगा कि why exactly communication is necessary. So by this हम लोग अब समझते हैं कि इसकी इंपॉर्टेंस कहां कहां होती है।
पहले जैसे मैंने आपको बताया कि कोई भी अगर आप इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज कर रहे हैं, you need good business communication. दूसरा है कि आप सोचो एक एम्प्लॉयज है बहुत सारे, and if you want to enhance their skill, if you want to motivate them, तो इसके लिए भी अच्छा कम्युनिकेशंस की जरूरत होती है, क्योंकि employee motivation is actually an integral part in any corporate world. फिर है फॉर्मुलेशन, एग्जीक्यूशन करना प्लान का, किस तरीके से एग्जीक्यूट होगा उसको अच्छी तरीके से समझाना, क्योंकि बहुत सारे प्रोफाइल्स के लोग एक साथ एक टीम में काम करते हैं और सबका अंडरस्टैंडिंग बहुत अलग होती है, तो सबको एक ग्राउंड में लाने के लिए एक सिंपल लैंग्वेज का आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, आप एक प्रोग्रामर हो तो आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लोगों को नहीं समझा सकते। प्रॉब्लम सॉल्विंग के टाइम पे आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाना पड़ेगा कि आपने प्रोग्रामिंग एग्जैक्टली क्यों किया है। तो ये जो सारे सटल डिफरेंसेस है, ये जो सारे सटल प्रॉब्लम्स है, इसको एक प्रॉपर कम्युनिकेशन के थ्रू ही सॉल्व हो सकता है, वो किसी भी तरीके का कम्युनिकेशन हो। फिर आप देख लो स्टेक होल्डर्स के साथ कनेक्शन। लेट्स से आपने एक रिपोर्ट बनाया है और आप स्टेक होल्डर्स को पिच करना चाहते हो because let's say you want to raise more money, कुछ भी रीजन हो सकता है। तो क्लाइंट को अगर कोई प्लान पिच करना है, आपको प्रॉपर स्टोरी टेलिंग आनी चाहिए, प्रॉपर वर्बल कम्युनिकेशन आनी चाहिए। जब तक नहीं आएगा तब तक ये नहीं हो पाएगा। इसीलिए आपने देखा होगा कि बहुत ऐसे लोग होते हैं जो प्रेजेंटेशन बनाते हैं लेकिन उसको प्रेजेंट करने का मौका नहीं मिलता because they are not good in their communication skills. कोई और इंसान उसको प्रेजेंट करता है जिसका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होता है। डजेंट मैटर आपका प्रेजेंटेशन कितना अच्छा हो, जब तक आप उसको बोल के अच्छे से प्रेजेंट नहीं कर पाओगे आपको मौका नहीं मिलता। You don't get that attention in the corporate world. ठीक है, तो लीडरशिप के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब तक आपको बोलना नहीं आता आप लोगों को एक साथ काम कैसे कराओगे, राइट? तो बहुत सारे ऐसे रीजंस है जो एक साथ मतलब कंपाइल होके एक बिजनेस कम्युनिकेशन अच्छा इंपॉर्टेंस क्रिएट करती है। ठीक है, तो ये इसी एग्जैक्ट वजह से मैं हर किसी को ये चीज सजेस्ट करूँगा कि even doesn't matter how skilled you are in a certain thing, you need to have good communication skills. आप जानते हैं दोस्तों कितने तरह के कम्युनिकेशंस होते हैं। दोस्तों मेनली जो कम्युनिकेशन है उसको इंटरनल और एक्सटर्नल चीजों में डिवाइड किया जाता है। यहाँ पे मैं इंटरनल कम्युनिकेशंस के बारे में बात कर रहा हूँ बिकॉज आप कॉर्पोरेट के अंदर जब रहोगे ऑब्वियसली इंटरनल कम्युनिकेशंस आपको ज्यादा करनी पड़ेगी, राइट? तो इंटरनल कन्वर्सेशंस बहुत तरह के होते हैं। एक है जो वर्टिकल में आप करते हो, मतलब आप अपने हायरार्कियल पोजीशन से, लेट्स से आपके ऊपर वाले जो मैनेजर है उससे किस तरीके से बात करना है, आपके नीचे वाले का जो मैनेजर है उससे किस तरीके से बात करना है, आपके हॉरिजॉन्टली जो आपके पीयर्स है उससे किस तरीके से बात करना है। ये जो सारे डिफरेंसेस है कहने का तरीके का, ये जो डिप्लोमेसी का डिफरेंसेस है, इन सारे चीजों के बारे में भी जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यही different types of internal communications है। एक्सटर्नल कम्युनिकेशंस में सेम ही चीज है, बस आप वही चीज क्लाइंट्स के साथ करते हो, बाहर जो क्लाइंट्स के साथ आप डील करते हो, किस तरीके से आपके ऊपर वाले लेवल के क्लाइंट के साथ डील करना है, आपके पैरेलली अगर कोई है तो उसके साथ किस तरीके से डील करना है। तो these are all the different types of communication जिसमें अलग-अलग टोनालिटी होती है आपकी वर्ड्स की, आपका जो प्रेजेंटेशन है वो डिफरेंट होता है ताकि आप उनको आपके साथ एंगेज कर सको।
अब हम लोग जानते हैं कि बिजनेस कम्युनिकेशन कितने जगह से आप यूज कर सकते हो। देखो, सोशल मीडिया में एक अच्छा कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म के लिए अलग कम्युनिकेशन होता है। जैसे ईमेल पे अगर आप नॉन वर्बल कम्युनिकेशन करना चाहते हो that is different. Conference call का कम्युनिकेशन, फिर प्रेजेंटेशन में स्टोरी टेलिंग का कम्युनिकेशन, जब रिटन रिपोर्ट्स को आप कम्युनिकेट कर रहे हो, तो ये जो सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन है, अगर कभी एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो, सेल्फ एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो, तो उसका जो प्रेजेंटेशन है, ये जो सारे चीज बिजनेस कम्युनिकेशन के अंदर लाई करती है। तो ये सारे चीज एक तरीके से मास्टर करना इट्स वेरी डिफिकल्ट और इसको एक स्ट्रक्चर तरीके से बनाना पड़ता है ताकि आप इस चीज को मास्टर कर पाओ, ठीक है। तो मैं अब आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस स्किल को सीख सकते हो। तो दोस्तों, हम लोगों ने आपके लिए एक फुल फ्लेज्ड कोर्स बनाया है ताकि आप इस स्किल को सीख सको। आप डायरेक्ट गूगल कीजिए SkillBUZZ Trainings या फिर www.skillbuzz.co.in में जाइए, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में भी जाके आप क्लिक कर सकते हैं, हमने लिंक प्रोवाइड कर दिया वहां पे। तो ये है, हम लोगों ने एक कंप्लीट बिजनेस कम्युनिकेशन का एक कोर्स बनाया है जहां पे आप जाके just go and click the check details and you can know a lot of things about हमने एग्जैक्टली क्या-क्या चीज आपके लिए प्रिपेयर किया है। हमने एक पूरा मॉड्यूलर स्ट्रक्चर बनाया आपके लिए जहां पे आप देख सकते हैं कि ऐसा सिलेबस बनाया है जहां पे आप स्टार्टिंग राइट फ्रॉम स्क्रैच से एंड तक हर एक नुआंसेस कम्युनिकेशन का सारे चीज आप सीख सकते हो। मॉड्यूल वन में आप किस तरीके से कम्युनिकेशन करना है, टॉकिंग और कम्युनिकेशन में डिफरेंसेस क्या है, लिसनिंग, अच्छा लिसनर बनने के लिए क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या चीजें आपको नोट डाउन करनी चाहिए, सारी चीजों के बारे में, क्या-क्या चीज एक इंसान के साथ कम्युनिकेशन बैरियर्स क्रिएट करते हैं, क्यों कोई इंसान के साथ आप कम्युनिकेशन स्टार्ट नहीं कर पाते हो, फिर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन किस तरीके से करना है, ठीक है, बॉडी लैंग्वेज कैसे रखना है, हर चीज, tips on body language, business writing किस तरीके से करना है, प्रेजेंटेशंस किस तरीके से करना है, कवर लेटर किस तरीके से करना है। आजकल बहुत ऐसे लोग हैं दोस्तों जिनको सीवी और रेज्यूमे के बारे में डिफरेंसेस पता नहीं होते हैं। ये सारे चीज के बारे में कंप्लीट डिस्कशन, मैंने जैसे कहा था राइट फ्रॉम द स्टार्टिंग, जैसे आप किसी इंटरव्यू में जाते हो वहां से लेके आपके कॉर्पोरेट का जो टॉप मोस्ट पोजीशन है, सारे चीज, ठीक है, केस स्टडीज के साथ किस तरीके से आप working online, how how can you work on the conference calls, ये सारे चीज हम लोगों ने इस मॉड्यूल पे, हम लोगों ने इस कोर्स पे क्लियर किया है मॉड्यूल्स के साथ, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जहां पे आप स्क्रैच से एंड तक सब कुछ सीख सकते हो। तो जाके just click on the description box and get to know किस तरीके से आप इस स्किल को मास्टर कर सकते हो। So thank you everyone, this was all about the video. I request you to enroll to this course as soon as possible, क्योंकि आपको इससे जो फायदा मिलने वाली है दोस्तों, दैट इज एब्सोल्युटली प्राइसलेस, ठीक है। और एक बहुत ही अच्छा न्यूज है, ये जो टोटल कोर्स है हम लोग 1499 में प्रोवाइड कर रहे हैं, which is the cheapest thing that you can ever have, ठीक है, and yet the most priceless thing. So thank you everyone, stay healthy and stay safe.